दोस्तों, इतने बजे से खेला जाएगा भारत और इंग्लैंड का तीसरा टेस्ट मुकाबला। केएल राहुल सहित तीन दिग्गज खिलाड़ी हुए बाहर। स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि भारत और इंग्लैंड के बीच तीसरा टेस्ट मुकाबला कब खेला जाएगा, कितने बजे से खेला जाएगा और कौन से टीवी चैनल पर आप इस मुकाबले को देख सकते हो। साथ ही में यहाँ पर टीम इंडिया में कौन कौन से बड़े बदलाव हुए हैं और केएल राहुल सहित कौन से तीन दिग्गज खिलाड़ी बाहर हुए हैं, पूरी खबर विस्तार से आज हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप भी टीम इंडिया को सपोर्ट करते हो, चाहते हो कि तीसरा टेस्ट मुकाबला टीम इंडिया जीते, तो इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें। दोस्तों, आज की इस वीडियो का लाइक टारगेट मात्र एक हजार लाइक का है, तो दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच तीसरा टेस्ट मुकाबला चौबीस फरवरी से खेला जाने वाला है। दोस्तों, यह मैच अहमदाबाद के सरदार पटेल स्टेडियम में खेला जाएगा। शुरुआती दो टेस्ट मुकाबले दिन में खेले गए थे, लेकिन अब तीसरा टेस्ट मुकाबला डे नाइट टेस्ट मैच के रूप में खेला जाने वाला है और इसके समय में भी बदलाव हो रहे हैं। तीसरा टेस्ट मैच दोपहर ढाई बजे शुरू होगा। वहीं दोस्तों, यह मैच पिंक गेंद से खेला जाने वाला है, जिससे इस टेस्ट मैच का रोमांच चरम सीमा पर पहुंच जाएगा। दोस्तों, अहमदाबाद के सरदार पटेल स्टेडियम को दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम का दर्जा मिल चुका है। इस मैदान पर दर्शकों को आने की अनुमति भी मिल चुकी है और यह स्टेडियम तेज गेंदबाजों के लिए बहुत ही ज्यादा अनुकूल माना जा रहा है। ऐसे में दोस्तों, भारतीय टीम में अधिक तेज गेंदबाजों को मौका मिलने की पूरी संभावना है। दोस्तों, तीन अहम तेज गेंदबाज प्लेइंग इलेवन में मौजूद हो सकते हैं। वहीं दोस्तों, स्पिनर गेंदबाजों को आराम दिए जाने की संभावना भी जताई जा रही है। इसके अलावा दोस्तों, बल्लेबाजी में भी कुछ बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं, जहां पिछले मैच में शुभमन गिल खराब प्रदर्शन के साथ चोटिल हो गए थे। हालांकि अब तक शुभमन गिल की चोट पर कोई भी आधिकारिक रूप से खबर नहीं मिली है। ऐसे में हमें ओपनिंग बल्लेबाजी में बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। वहीं दोस्तों, तीसरे टेस्ट मैच में भारतीय टीम में एक दिग्गज ऑलराउंडर की वापसी होते हुए भी दिख सकती है। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं तीसरे टेस्ट मुकाबले के लिए भारतीय टीम में कौन कौन से बड़े बदलाव हुए हैं और कौन से ग्यारह खिलाड़ियों के साथ टीम इंडिया मैदान पर उतरने वाली है। तो चलिए पूरे विस्तार से जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आप सभी से हमारा एक छोटा सा सवाल है कि भारत और इंग्लैंड के बीच होने वाला तीसरा टेस्ट मुकाबला कौन जीत सकता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, कमेंट बॉक्स में अभी के अभी जाकर जरूर बताएं। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं नंबर एक खिलाड़ी की। दोस्तों, ओपनिंग बल्लेबाजी में भारतीय टीम की तरफ से सबसे बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। दोस्तों, जहां पहले स्थान पर ओपनर के रूप में रोहित शर्मा मौजूद होंगे। रोहित शर्मा ने इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में शानदार बल्लेबाजी करते हुए आलोचकों का मुंह तोड़ जवाब दिया था। वहीं एक सौ इकसठ रनों की पारी भी खेल डाली थी, जिसकी मदद से भारतीय टीम ने जीत हासिल की थी। अब दोस्तों, तीसरे टेस्ट मैच में रोहित शर्मा का जलवा हमें देखने को मिल सकता है। वहीं दोस्तों नंबर दो पर सलामी बल्लेबाज के तौर पर इस मुकाबले में शुभमन गिल के खेलने की आशंका बहुत ही कम है। खराब प्रदर्शन और चोट के कारण शुभमन गिल को तीसरे टेस्ट मैच से आराम दिया जा सकता है और इनकी जगह भारतीय टीम में मयंक अग्रवाल खेलते हुए दिख सकते हैं। भले ही मयंक अग्रवाल ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज में खराब प्रदर्शन किया था, लेकिन भारतीय मैदान पर मयंक अग्रवाल का प्रदर्शन बेहद शानदार रहा है। दोस्तों तीसरे स्थान पर भारतीय टीम में कप्तान विराट कोहली मौजूद होंगे। दोस्तों पिछले दो टेस्ट मैचों में विराट कोहली के बल्ले से दो अर्धशतक निकल चुके हैं, लेकिन पिछले एक साल से अब तक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में विराट कोहली ने एक भी शतक नहीं लगाया है। दोस्तों विराट कोहली भारतीय टीम के टेस्ट क्रिकेट के अहम बल्लेबाज माने जाते हैं। विस्फोटक बल्लेबाजी करने वाले विराट कोहली अहमदाबाद के इस स्टेडियम में अपनी खतरनाक बल्लेबाजी का जलवा बिखेर सकते हैं। वहीं दोस्तों नंबर चार पर भारतीय टीम में चेतेश्वर पुजारा मौजूद होंगे। दोस्तों टेस्ट मैचों के स्पेशलिस्ट खिलाड़ी चेतेश्वर पुजारा दूसरे टेस्ट मैच में इंग्लैंड के खिलाफ कुछ खास बल्लेबाजी नहीं कर सके थे। दोस्तों चेतेश्वर पुजारा तीसरे टेस्ट मैच में अहमदाबाद के स्टेडियम में अपने फॉर्म में लौट सकते हैं। वहीं दोस्तों नंबर पांच पर भारतीय टीम में अजिंक्य रहाणे मौजूद होंगे। दोस्तों भारतीय टेस्ट टीम के अहम बल्लेबाज बन चुके अजिंक्य रहाणे ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज में अपनी शानदार बल्लेबाजी की धाक दिखाई थी। इसके बाद इंग्लैंड के खिलाफ भी दूसरे टेस्ट मैच में शानदार बल्लेबाजी का कारनामा दिखाया था। वहीं दोस्तों बात करते हैं नंबर छह खिलाड़ी की। दोस्तों यहां पर आते हैं विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर ऋषभ पंत। जी हां दोस्तों, विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत ने अब तक पिछले कुछ समय में टेस्ट सीरीज में अपना शानदार प्रदर्शन दिखाया है और लगातार टेस्ट रैंकिंग में भी उछाल पाई है। वहीं दूसरे टेस्ट मैच में इनकी विकेट कीपिंग में भी ज्यादा सुधार देखने को मिला है। ऋषभ पंत की कुछ पारियों में अर्धशतक लगा चुके हैं। वहीं दोस्तों नर्वस 19 होकर भी दो बार अपने शतक से चूक गए हैं। वहीं दोस्तों इसके अलावा नंबर सात पर भारतीय टीम में एक और बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। दोस्तों पिछले टेस्ट मुकाबले में शानदार प्रदर्शन कर चुके अक्षर पटेल को तीसरे टेस्ट मैच में आराम दिया जा सकता है, क्योंकि अहमदाबाद की पिच तेज गेंदबाजों के फेवर में नजर आ सकती है। ऐसे में अक्षर पटेल की जगह हार्दिक पांड्या की भारतीय टीम में वापसी हो सकती है। दोस्तों लंबे समय के बाद हार्दिक पांड्या अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में वापसी करने वाले हैं। वहीं दोस्तों नंबर आठ पर भारतीय टीम में ऑलराउंडर रविचंद्रन अश्विन मौजूद होंगे। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपनी गेंदबाजी और बल्लेबाजी से अश्विन ने शानदार प्रदर्शन दिखाया था और पिछले टेस्ट मैच में इंग्लैंड के खिलाफ अश्विन ने शानदार शतक भी लगाया था और इसी के साथ पांच विकेट भी हासिल किए थे। वहीं तीसरे टेस्ट मैच में अश्विन एक बार फिर से अपना शानदार प्रदर्शन दिखा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नंबर नौ, नंबर दस और नंबर ग्यारह पर भारतीय टीम में तीन तेज गेंदबाज मौजूद होंगे। जी हां दोस्तों, नंबर नौ पर भारतीय टीम में तेज गेंदबाज के रूप में मोहम्मद सिराज मौजूद होंगे। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शानदार प्रदर्शन करते हुए मोहम्मद सिराज ने अपनी बेहतरीन गेंदबाजी से हर किसी को चौंका दिया था और मोहम्मद सिराज को पिछले टेस्ट मैच में इंग्लैंड के खिलाफ भी खेलने का मौका मिला था। हालांकि पिछले टेस्ट मैच में मोहम्मद सिराज कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर सके थे, परंतु अहमदाबाद के इस नए स्टेडियम में सिराज बेहतरीन प्रदर्शन कर सकते हैं। वहीं दोस्तों नंबर दस पर भारतीय टीम में तेज गेंदबाज के रूप में जसप्रीत बुमराह की वापसी होना लगभग तय मानी जा रही है। दोस्तों तीसरे टेस्ट मैच के नजरिए से जसप्रीत बुमराह को दूसरे टेस्ट मैच में आराम दिया गया था, लेकिन अब तीसरे टेस्ट मैच में भारतीय टीम को इनकी बेहद ही ज्यादा जरूरत होगी। दोस्तों जसप्रीत बुमराह अपनी गेंदबाजी से इंग्लैंड के बल्लेबाजों के घुटने टेक सकते हैं। जी हां दोस्तों, वहीं बात करते हैं नंबर 11 खिलाड़ी की। दोस्तों आप सभी को बता दी कि नंबर 11 पर भारतीय टीम में तेज गेंदबाज के रूप में ईशांत शर्मा मौजूद होंगे। दोस्तों मौजूदा टीम में तेज गेंदबाज के रूप में ईशांत शर्मा सबसे ज्यादा अनुभवी गेंदबाज हैं। हालांकि पिछले दो टेस्ट मैच में ईशांत शर्मा के लिए बहुत ही खराब रहे हैं, लेकिन अब तीसरा टेस्ट मैच ईशांत शर्मा के लिए गोल्डन चांस साबित हो सकता है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अहमदाबाद का स्टेडियम ईशांत शर्मा की तरह गेंदबाजी करने वाले खिलाड़ियों के लिए काफी ज्यादा अनुकूल माना जा रहा है। ऐसे में ईशांत शर्मा को तीसरे टेस्ट मैच में जगह मिलना लगभग तय है। दोस्तों कुछ इस तरह से टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन हो सकती है, जहां पर बड़े बदलाव के साथ टीम इंडिया मैदान पर उतर सकती है। दोस्तों ऐसे में आपको क्या लगता है, क्या टीम इंडिया तीसरा टेस्ट मुकाबला जीत पाएगी? उसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दे। दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस।